नमस्कार दोस्तों, N K furniture में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं अपने लिए एक फोल्डिंग counter. तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए और हम आपसे लास्ट में कुछ कहना चाहते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस counter को हम बनाने वाले हैं 18 एम एम प्लाई के अंदर। तो सबसे पहले हम एक छः चार की 18 एम एम प्लाई को बिछा लेते हैं और उसके बाद सवा इंची पर एक निशान लगा लेते हैं। इसके ऊपर हम बॉटम रख कर और इसकी एक धार सीधी कट कर लेते हैं। जैसे कि दोस्तों हमने इसकी एक धार बॉटम में सीधी कट कर ली है और अब हम क्या करने वाले हैं, इसमें से 24 इंची का एक पीस निकालने वाले हैं। तो 25 इंची पर निशान लगाकर और इसको भी कटर मशीन से सीधा कट कर लेते हैं। अब दोस्तों हम इसमें से एक 11 इंची का पीस और निकाल लेंगे जो अपना साइड वाला बॉक्स बनने वाला है। जैसे कि दोस्तों हमारा पट्टा कट चुका है, अब हम इसकी एक धार गुनिया से कट कर लेते हैं और उसके बाद हम इसमें से दो पीस निकालने वाले हैं फ़िलहाल के लिए बत्तीस इंची के। तो हम तैंतीस इंची पर निशान लगाकर और इसमें से भी दो पीस कट कर लेते हैं। तो जैसे कि दोस्तों बत्तीस इंची के हमारे दोनों पीस कट चुके हैं और अब हम क्या करने वाले हैं, साढ़े सात इंची के तीन पीस और निकालने वाले हैं। तो हमने क्या किया है, साढ़े आठ इंची पर निशान लगाकर और इस पट्टे में से तीन पीस और कटिंग कर लेते हैं। तो लगभग हमने सारे पीस की कटिंग कर ली है और अब हम क्या करने वाले हैं, इन सारे पीस के एक एक साइड लेमिनेट को प्रेस कर देते हैं। तो लेमिनेट कटर से इसकी सारी कटिंग कर लेते हैं और इसको हल्का सा बड़ा रखेंगे। जब ये प्रेस होने के बाद इस पे रंदे से सफाई लगा देंगे। तो कुछ इस तरीके से हमने इसके सारे पीस कटिंग कर लिए हैं और जब तक ये छोटे वाले पीस कटिंग कर रहे हैं तब तक आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जैसे जैसे हमारी फैमिली बड़ी होती जाएगी हमारी भी जिम्मेदारियां बढ़ती जाएंगी। तो कुछ इस तरीके से हमने छोटे वाले पीस भी चारों को कटिंग कर लिया है और अब इसके ऊपर फेविकॉल लगाकर इसको अच्छी तरीके से प्रेस कर देते हैं। और दोस्तों आप हमारा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ये भी कमेंट करके बताइएगा। तो इस पर हम अच्छी तरीके से फेविकॉल लगा लेते हैं कंघी की मदद से, ताकि अपने फुगा वगैरह ना आए। तो इसके ऊपर हम इसको प्रेस कर देते हैं। तो लेमिनेट को हम एब्रोटेप की मदद से अच्छी तरीके से प्रेस कर देते हैं। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, ये counter हम अपने लिए बना रहे हैं क्योंकि अभी हमारा जो मकान है वो अभी किराए से है। जब हमको दूसरी जगह शिफ्ट करना होगा तो हम इसको बड़ी आसानी से खोल कर ले जा सकते हैं। तो इस तरीके से हम दोनों पीस के लेमिनेट को प्रेस कर देते हैं अच्छी तरीके से।
जैसे कि दोस्तों हमने दोनों पीस के लेमिनेट को प्रेस कर दिया था और अब हम क्या करने वाले हैं, जो साढ़े सात इंची वाले पीस हैं इसके भी एक एक साइड लेमिनेट को प्रेस कर देते हैं और एक पीस के हम दोनों साइड लगाने वाले हैं जो हमारा सेंटर में लगेगा। तो इसको हम खोल के देखते हैं, हमारा फेविकॉल है वो सही लग रखा है तो इसको अच्छी तरीके से रगड़ देते हैं और वापस से इसको एब्रो टेप की मदद से पकड़ा देते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमने ये सारे पीस को प्रेस कर दिया है। तो लगभग हमने सारे पीस के लेमिनेट को प्रेस कर दिया है और अब हम इसको अच्छी तरीके से सूखने देते हैं। जब ये अच्छी तरीके से सूख जाएगा तो वापस से हम इसको काम में ले लेंगे। जब तक हम इस counter की टॉप की कटिंग कर लेते हैं तो हमने पहले क्या किया, एक धार को सीधा कर लिया है और इसकी लेंथ रखने वाले हैं अड़सठ इंची। तो हम क्या करेंगे, सड़सठ इंची पर निशान लगाकर और इसके ऊपर बॉटम पकड़ लेंगे और इसको कटर मशीन से कटिंग कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से इसकी हाइट की कटिंग हो चुकी है और ये हमारा टॉप हो गया। तो इस पर हमने एक बार के लिए लिख दिया है। और अब हम क्या करने वाले हैं, जो ड्रॉवर बना रहे हैं इसको हम पौने पाँच इंची का बना रहे हैं। तो हमने इस पर पौने छः इंची पर निशान लगाकर और इसमें से भी एक पट्टा निकाल लेते हैं। इसमें से दोनों पीस अपने लग जाएंगे। तो इस पट्टे में से हम दो पीस 21 इंची के कटिंग कर लेते हैं और वापस से counter के टॉप के नीचे दोनों पट्टों को ठोक देते हैं। तो जैसे कि हमने इस counter के ऊपर निशान कर लिया था और नीचे इस पीस को रख कर और इसको केलियों से फिक्स कर देते हैं। तो इस ड्रॉवर की चौड़ाई रखी है हमने लगभग 18 इंची। तो अब हम क्या करने वाले हैं, इसको 12 एम एम से पीछे की तरफ से पैक कर देते हैं। तो दोनों निशान कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसकी हम कटर मशीन से कटिंग कर लेते हैं। तो इस पीस को हमने अभी फ़िलहाल के लिए बड़ा रखा है। तो हमने क्या किया है, यहाँ से इस पर निशान करके और इसकी 45 डिग्री में क्रॉस बना लेते हैं। जैसे कि हमारा ये पट्टा पौने पाँच इंची का है तो हमने पौने पाँच इंची पे निशान लगाकर और इसको कटर मशीन की मदद से कटिंग कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से ये हमारा पीस तैयार हो चुका है और इसको भी केलियों की मदद से फिक्स कर देते हैं। अब दोस्तों हमने क्या किया है, एक चार इंची का बटन काट रखा है जो इसके counter के नीचे की तरफ बॉर्डर घुमा देते हैं। तो जो इसका एल खांचा आ रहा है इसका निशान कर लेंगे और इसको गुनिया पकड़कर सीधा कट निकाल लेते हैं। और जो माल बचता है इसको आरी की मदद से हम कटिंग कर लेते हैं। जैसे कि हमारी कटिंग हो चुकी है। और इसके पट्टे के ऊपर फेविकॉल लगाकर सवा इंची की कीलियों में इसको अच्छी तरीके से फिक्स कर देते हैं।
तो कुछ इस तरीके से हमने दोनों बॉर्डर को इसके ऊपर ठोक दिया था और जो सामने वाला पीस बच रहा है इसको भी हम इसके ऊपर कीलियों की मदद से फिक्स कर देते हैं। अब दोस्तों हम क्या करने वाले हैं, जो हमने लेमिनेट प्रेस किया था अपने 9 इंची वाले पट्टों के, तो इसके एब्रो टेप निकाल कर और वापस से हम इसको रंदे से जो अपनी लेमिनेट बाहर है इसकी सफाई लगा लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से हम इस पर सफाई लगाने वाले हैं। आप चाहो तो इसको शिकंजा या किसी में पकड़ा कर सफाई लगा सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमारी लगभग सारी सफाई लग चुकी है। अब दोस्तों हम क्या करने वाले हैं, जो हमारा 9 इंची बाई बत्तीस इंची का पीस था, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से ढाई इंची पर निशान लगा लेते हैं और एक पॉइंट मिलाकर और इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट बच रहा है इसको हम कटिंग कर लेते हैं, जिससे अपनी जो डिग्री है हल्की सी झुकाव में हो जाएगा ये पूरा का पूरा बॉक्स। तो कुछ इस तरीके से हम इसकी कटर मशीन से कटिंग कर लेते हैं। तो एक साइड हमने कटिंग कर ली है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से लेंथ नापेंगे इसकी और जो साढ़े तीस इंची हम इसकी हाइट रखने वाले हैं तो साढ़े तीस इंची पर वापस से निशान पकड़ के और इसी गुनिया से निशान कर लेते हैं और इसी गुनिया से हम इसकी सारी कटिंग कर लेंगे। अगर आपने इस गुनिया का वीडियो नहीं देखा है तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, मैं उस गुनिया का वीडियो इस एंड स्क्रीन में दे दूंगा। तो इसके हम फेविकॉल लगाकर और इस बॉक्स को अच्छी तरीके से फिक्स कर लेते हैं। दोस्तों लगभग हमारा ये बॉक्स सी टाइप में ठुक चुका है और अब हम क्या करने वाले हैं, हमने एक फोल्डिंग गुनिया और बना रखी है, तो इसका जो टेपर है इसको हमने सेट कर लिया है और जो अपने साढ़े सात इंची वाले पीस हैं इसके भी हम इस तरीके से इस पर गुनिया से निशान खींच लेते हैं और जो एक्स्ट्रा पार्ट बचता है इसको रंदे की मदद से इसको भी टेपर कर लेते हैं। तो वैसे तो इसको हम 45 डिग्री वाली कटर मशीन आती है उससे भी कटिंग कर सकते थे, लेकिन वो हमारे पास है नहीं और जो हम उसका जो बनाया था वो जुगाड़ भी हमारा वहीं गांव रह गया। तो हम तीनों पीस को रंदे की मदद से टेपर कर लेते हैं।
और इसकी गुनिया से वापस चेक करेंगे कहीं डबक तो नहीं है। तो जैसे कि हमारा एकदम परफेक्ट तीनों पीस बनकर तैयार हो चुके हैं और जैसे कि आपको नज़र आ रहा होगा। तो अब हम क्या करने वाले हैं, इसमें जो हमने सी टाइप में बॉक्स बनाया था तो इसको यहाँ पे रख कर चेक करेंगे कहीं कम ज़्यादा तो नहीं है। तो ये हमारा पीस सही है। तो इसके फेविकॉल लगा कर और इस बॉक्स के अंदर इन तीनों पीस को फिक्स कर देते हैं। जैसे कि दोस्तों हमने दो साइड के दोनों पीस को फिक्स कर दिया था और इसके सही सेंटर में एक पीस और डालने वाले हैं। जैसे कि दोस्तों हमारा ये बॉक्स बनकर तैयार हो चुका है और अब हम क्या करने वाले हैं, इसका एक ड्रावर तैयार कर लेते हैं।
दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, ये ड्रॉबर हम 12 एम एम प्लाई के अंदर बना रहे हैं क्योंकि ये बड़ा ड्रॉबर है तो इसमें 18 एम एम प्लाई लगाएंगे तो वजन ज़्यादा हो जाता है। तो इस तरीके से हमने इसको दोनों साइड से इसके पट्टे ठोक लिए हैं और जो एक सामने वाला पीस है इसको भी हम इसमें 17 नंबर एक इंची के लिए में फिक्स कर देते हैं। तो ये लगभग हमारा ड्रॉवर बनकर तैयार हो चुका था। तो इसके भी हम चारों बॉर्डर के लेमिनेट को प्रेस कर देते हैं।
जैसे कि दोस्तों हमने इस ड्रॉवर के बॉर्डर पे भी लेमिनेट को प्रेस कर दिया था और अब हम क्या करने वाले हैं, जो अपना counter का टॉप है इसको हमने पाँच इंची बाई पाँच इंची का राउंड एक निशान कर लिया था और जिक्सा मशीन की मदद से इसकी राउंड कटिंग कर लेते हैं।
दोस्तों जो हमने एक जिक्सा मशीन से इसकी गोलाई काटी है तो इसमें हल्की सी कोई डबक रह गई है तो इसको हम ग्राइंडर मशीन से अच्छी तरीके से राउंड कर लेते हैं, क्योंकि जब इसके ऊपर हम लेमिनेट लगाएंगे तो अपने अच्छी तरीके से प्रेस हो जाए। तो अब हम क्या करने वाले हैं, इसमें से एक 11 इंची का लेमिनेट का पीस कटिंग कर लेते हैं। जो अपना 11 बाई 9 इंची का बॉक्स है उसके ऊपर इसमें से तीनों पीस लग जाएंगे। तो सबसे पहले हम लगाने वाले हैं इसके बॉर्डर के लेमिनेट। तो हमने अच्छी तरीके से इस पर फेविकॉल लगा लिया है और इसके पीस की कटिंग कर रखी है। तो फेविकॉल लगाने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से प्रेस कर देते हैं। जैसे कि दोस्तों हमने इसका पीस काट रखा था तो इसके ऊपर रख कर और हाथ इसके ऊपर रगड़ देते हैं ताकि जो इसका फेविकॉल है वो अच्छी तरीके से सेट हो जाए। और वापस से इसके भी एब्रो टेप लगा देते हैं ताकि जो अपना पीस है वो उठे ना। और इसी तरीके से हमने इसका जो बॉर्डर लगाया है वो एक तरफ से घुमाते हुए और वापस से टैप लगाते हुए आए हैं, तो जो दोनों गोलाई हैं वो हमने एक ही पीस में इसको कवर कर लिया है। तो इसके हमने अच्छी तरीके से एब्रो टैप लगा दिया है ताकि जो अपनी गोलाई है इसके अच्छी तरीके से सेट हो जाए। और वापस से हम इसके एक जॉइंट लगाने वाले हैं, तो इसके हमने अच्छी तरीके से रंधा लगाकर और इसको सेट कर लिया था। तो इस बॉर्डर के भी हम एब्रो टैप से इसको प्रेस कर देते हैं।
अब दोस्तों हम क्या करने वाले हैं, जो हमने 9 इंची बाई ग्यारह इंची का पीस बनाया था तो इसके भी हम तीनों साइड लेमिनेट को प्रेस कर देते हैं। तो हमने इस पर फेविकॉल लगाया है तो अच्छी तरीके से कंघी से इसको मिक्स कर देते हैं। और कंघी से लगाने का फ़ायदा ये होता है कि अपनी जो लेमिनेट होती है उसमें फूगा आने के चांस बहुत कम होते हैं। तो इसके ऊपर हम इसका पीस रख देते हैं और वापस से इसके ऊपर से हाथ फेर देंगे ताकि जो अपना पीस है वो अच्छी तरीके से चिपक जाए। तो इसको भी हम एब्रो टैप की मदद से प्रेस कर देते हैं। जैसे कि दोस्तों हमने इस बॉक्स के दोनों साइड के पीस को प्रेस कर दिया था और अब हम लगाने वाले हैं इसके ऊपर से एक टॉप। तो इसको भी अच्छी तरीके से फेविकॉल लगा लेते हैं कंघी की मदद से। और वापस से इसका जो हमने टॉप की माइका कटिंग कर रखी थी तो इसको भी इसके ऊपर प्रेस कर देते हैं। दोस्तों जब तक हम इसके लेमिनेट को प्रेस कर रहे हैं तब तक आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि लाइक और सब्सक्राइबर हमारे चैनल पर बहुत कम आते हैं। तो दोस्तों अब हम इसके counter की टॉप की लेमिनेट कटिंग कर लेते हैं। तो हमने इसको चौड़ाई में पहले काट रखा है चौबीस इंची दो सूत और हाइट में हमने इसको काट रखा है अड़सठ इंची दो सूत, यानी कि अभी दो दो सूत एक्स्ट्रा है हमारा ये। तो सबसे पहले हम इस टॉप के ऊपर फेविकॉल को लगा देंगे और अच्छी तरीके से कंघी से इसको भी फेविकॉल को मिक्स कर देते हैं। तो जैसे कि दोस्तों हमने इस counter के टॉप पे सारे पे अच्छी तरीके से फेविकॉल लगा दिया है और अब हमने जो लेमिनेट का पीस काट रखा है इसको इसके ऊपर से रख कर और अच्छी तरीके से रगड़ाई कर देंगे। तो और एक साइड से हम इसके एब्रो टैप लगाने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लंबाई में एब्रो टैप को लगा रहे हैं। तो दोस्तों हमने इस counter के टॉप पे लेमिनेट को प्रेस कर दिया है और जो हमने एक बॉक्स बना रखा था इसके भी हमने डार्क ब्राउन बॉर्डर पे लेमिनेट को प्रेस कर दिया है। और अब हम क्या करने वाले हैं, इसके जो ड्रॉवर की चैनल होती है इसको आधा इंची के पेच में टाइट कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमने दोनों चैनल को टाइट करने वाले हैं। जैसे कि दोस्तों हमारे counter की सारी लेमिनेट सूख चुकी थी, तो अब हम क्या करते हैं, जिसका जो एक्स्ट्रा पीस है माइका का, तो इसको हम रूटर मशीन की मदद से इसकी सारी सफाई कर लेते हैं। और इसमें एक राउंड बिट आता है, उसी से जो आपको नज़र आ रहा होगा उसी बिट से इसको अपन को सफाई लगाते हैं तो ज़्यादा बढ़िया रहता है। तो कुछ इस तरीके से हमने counter की और नीचे वाले बॉक्स की इसी बिट से सफाई लगा ली है। तो लगभग हमारे counter की सफाई लेमिनेट की सारी हो चुकी है।
जैसे कि दोस्तों जो हमारा बॉक्स था इसके हम डेढ़ सौ वाले बिट से हॉल कर लेते हैं, क्योंकि इसमें हम लगाने वाले हैं बत्तीस आठ के पेच।
और दोस्तों इसके सेंटर में हम निशान कर लेते हैं और इस सही इसका सेंटर पकड़ के और इस बॉक्स को सवा इंची के पेच में टाइट कर देते हैं। और दोस्तों हम इसके नीचे दो वॉफर और लगा देते हैं ताकि जो अपने ज़मीन से टकेगा तो ये अपनी माइका ख़राब नहीं होगी। अब साइड से हम छोड़ने वाले हैं तैंतीस इंची और नीचे से जो इसकी हाइट आ रही है उतना इसका निशान लगाकर और हैमर मशीन से हॉल करके और इसमें गिट्टी फंसा कर पचहत्तर दस के पेज से इस counter को हम फिक्स कर देते हैं।
जैसे कि दोस्तों हमने हैमर मशीन की मदद से सिक्स एम एम वाले बिट से इसमें तीन हॉल कर लिए हैं और इसमें प्लास्टिक की जो गिट्टी आती है इसको ठोक देते हैं और इसमें पचहत्तर दस का पेच टाइट कर देते हैं ताकि ये अच्छी तरीके से मजबूत हो जाए। तो कुछ इस तरीके से हमने इसके तीनों पेज भर लिए थे और अब हम इसके चैनल को लगा देते हैं। तो इसमें हम उन्नीस छः का पेच लगाने वाले हैं। तो इस तरीके से हम इस चैनल को इसमें टाइट कर लेते हैं। तो जो हमारा ड्रॉवर था इसका भी हम एक हैंडल लगाने वाले हैं चार इंची का। तो इसके हमने पहले हैंडल के हिसाब से हॉल कर लिए थे और जो इसके स्क्रू आते हैं इसको अच्छी तरीके से इसमें टाइट कर देते हैं। और जो हमारा ड्रॉवर है वो लगभग बनकर तैयार हो चुका है। तो इसके अंदर हम एक बार डाल देते हैं। तो ये लगभग हमारा counter बनकर तैयार हो चुका है।
दोस्तों हमारा counter बनकर तैयार हो चुका है और फाइनल होने के बाद कुछ इस तरीके से दिखता है। देखिए हमने इसके दोनों कॉर्नर को राउंड कर दिया था, इससे क्या होगा अपने लगने का चांस है वो कम हो जाता है। तो फ्रंट से कुछ इस तरीके से दिखता है और इसके नीचे वाला जो एरिया है वो हमने पूरा ओपन रखा है ताकि जो कोई हम काम करेंगे तो अपन को कोई दिक्कत ना आए। तो सबसे पहले आप सभी लोगों को दिल से धन्यवाद। आपके प्यार और आपके सपोर्ट के कारण से हम अपना एक स्टूडियो बना रहे हैं। तो आप अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आपकी क्या राय है इस वीडियो के बारे में आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।